ओम वंदे गौ मातरम। मित्रों, YouTube channel स्वास्थ्य रक्षा से प्रभा आप सबका स्वागत करती है। मित्रों, आज हम बात करते हैं पित्ताशय की पथरी या gallstone के विषय में। मित्रों, इस विषय पर आगे बढ़ने से पहले एक सूचना, यदि आपको मुझसे बात करनी है, नंबर चाहिए है, तो कृपया वीडियो पूरा देखें, पूरी जानकारी लेना आवश्यक होता है, अन्यथा आधी अधूरी जानकारी में आप सवाल करें तो कोई लॉजिक नहीं लगता। हाँ, अंत में आपको पता चल जाएगा कि मेरा नंबर आपको कहाँ से कैसे मिलेगा, और क्योंकि वीडियो में नंबर नहीं है, नंबर का पता आपको मिल जाएगा। और साथ ही यदि आपको अपने प्रश्नों के उत्तर जल्दी चाहिए हैं तो कृपया टिप्पणी वीडियो पर करें, यानी यूट्यूब पर करें, तो आपको 24 घंटे के भीतर जवाब मिल जाएगा। अब हम विषय पर आते हैं। मित्रों, कोई भी विषय की जानकारी जब आप ले रहे हैं तो उसको पूरा देखें, क्योंकि आधी अधूरी जानकारी में आप जब कोई समाधान या कोई सवाल करते हैं तो उसका कोई औचित्य नहीं बनता है। अब हम पुनः विषय पर आते हैं। मित्रों, पित्ताशय अपने पेट में दाहिने हिस्से में, पेट के दाहिने यानी कि राइट साइड में एक छोटा सा नाशपाती के आकार का एक अंग होता है, और ये हमारे जो लीवर होता है, यकृत होता है, उसके नीचे स्थित होता है, और यह एक थैली जैसा आकार होता है जो पित्त को एकत्रित रखता है। इसको पित्ताशय कहते हैं, अर्थात पित्त का आशय है, ये पित्त को रखने का स्थान है, ये वहाँ एकत्र रहता है। और पाचन, ये पित्त जो है हमारे पाचन शक्ति को सही रखता है, पाचन में मदद करता है। लेकिन एक बात है कि जब कोई भी चीज़ विकृत होती है या किसी विकृत परिणाम में आ जाती है तो ही वो रोग बनती है। जब तक वो सही रहती है वो रोग नहीं होती, क्योंकि हमारी देह में हर अंग है और हर अंग से संबंधित रोग भी है। कि अंग सही काम करे तो रोग नहीं है, अंग काम ना करे तो रोग है। वैसे यदि पित्त एकत्र हुआ है पर सही तरीके से हुआ तो समस्या नहीं है, पर यदि उसमें कभी कोलेस्ट्रॉल आदि बढ़ जाता है तो उसमें कई बार समस्या आ जाती है और ये पित्ताशय में पथरी हो जाती है। मित्रों, पित्ताशय की पथरी जब होती है, आरंभ में इसके कोई लक्षण दृष्टिगोचर नहीं होते हैं। आमतौर पर शुरुआत में इसमें हम नहीं जान सकते कि पथरी हो रही है, लेकिन जब ये पथरी कई बार नलिका से गुजरती है, क्योंकि जब वो आगे बढ़ती है, कहीं कुछ होता है, आगे बढ़ती है, नलिका में आती है, तो वहाँ नलिका हमेशा पतली होती हैं, उनकी छिद्र यानी उनके जो आकार होते हैं छोटे होते हैं, तो वहाँ से जब वो निकलती है तो जब पीड़ा देती है तो पता चलता है कि कुछ गड़बड़ है, और ये पीड़ा हमें पेट में दाईं ओर महसूस होती है तो हमें पता चलता है कि हाँ भाई ये कहीं कुछ गड़बड़ हो रही है और ये होता है। और इसमें कई बार सूजन भी आ जाती है। पित्ताशय की पथरी में जो लक्षण होते हैं कुछ हम आपको बता दें। दाहिनी ओर पेट के समीप नीचे के हिस्से, अर्थात जहाँ फेफड़े होते हैं ना, फेफड़े जहाँ खत्म होते हैं उसके थोड़े नीचे से हिस्से में वहाँ तीव्र वेदना होती है, और जो कई बार घंटों चलती है। क्योंकि इस वेदना को मैंने बहुत छोटे पे सहन किया है, इसलिए मुझे याद है कि बहुत तीव्र वेदना होती है, बहुत जोर से दुखता है। मैं जब 9वीं कक्षा में थी तो मुझे ये हुआ था। बीमार, हम अपने आप को बहुत बीमार अनुभव करते हैं, थका हुआ अनुभव करते हैं, तेज बुखार होता है, कपकपी के साथ पसीना पसीना भी कई बार आ जाता है, और त्वचा की आंखों त्वचा में और आंखों में पीलापन छा जाता है और इससे पता चलता है कई बार पीलिया भी हो जाता है, मिट्टी के रंग जैसा मल हो जाता है और मूत्र का जो रंग है वो भी गंदला हो जाता है, कई बार चाय जैसा दिखता है, मतली होती है, उल्टी होती है, मतली यानी उल्टी एक ही बात है, तो कई बार जी घबराता है, उल्टी होती है। मित्रों, ये सारे पित्त बढ़ने के लक्षण होते हैं, पित्त के विकृत होने के लक्षण होते हैं। अच्छा, इसके बाद इसके कारण क्या है वो भी हम जान लें। पित्त की उत्पत्ति करने वाले पदार्थों में बहुत कई बार हम जो करते हैं गलतियां कि हम कुछ भी खा पी लेते हैं, कैसा भी खा पी लेते हैं और कभी भी खा पी लेते हैं, जिससे पित्त हमारा विकृत होता है। और कई बार इसी कारण जो खाते खाते पानी पीते हैं, जल आदि पीते हैं, उससे भी कई बार कोलेस्ट्रॉल बनता है और बैड कोलेस्ट्रॉल बनता है, पाचन शक्ति खराब होती है, उससे जो कोलेस्ट्रॉल बनता है उसके कारण भी पित्ताशय की पथरी तैयार हो जाती है। और कई लोगों को अनुवांशिक होता है। अनुवांशिक कई बार क्या होता है, अनुवांशिक गलतियां भी होती हैं, जैसे माता पिता जो गलती करें बच्चा भी वही गलती करेगा, तो उसको जो रोग माता पिता को वो बच्चे को भी हो जाते हैं। कई बार मोटापा भी इसका कारण होता है, क्योंकि मोटापा जब बढ़ता है, अधिकांश लोग पानी कम पीते हैं जिससे मोटापा बढ़ता है, और मोटापा बढ़ने से कई बार देह में गर्मी भी बढ़ जाती है, तो गर्मी बढ़ने से पित्ता और जो पाचन शक्ति जो खराब हो जाती है, क्योंकि पाचन शक्ति बिगड़ने से का इतने रोग हो जाते हैं जिसकी कोई सीमा नहीं होती है। हर रोग का जो मूल कारण है वो पाचन शक्ति का खराब होना है, तो मोटापा भी उसमें एक कारण है। पित्ताशय की गति का घट जाना, अर्थात जो पित्ताशय जो गति करता है अपनी, उसमें जब कमियां आती है तो भी समस्या हो जाती है। अधिक कैलोरी वाला आहार जब लेते हैं तब भी समस्या हो जाती है, क्योंकि लोग अधिक कैलोरी वाला आहार तो कई बार ले लेते हैं, लेकिन उसके साथ में जो क्रियाकलाप उन्हें करना चाहिए, जो व्यायाम आदि उन्हें करना चाहिए, वो नहीं करते हैं। अब ऐसे कई कारण से ये पित्ताशय की पथरी निर्मित हो जाती है। उसके अलावा हम जो देखते हैं कि कई बार ये जो हार्वर्ड हेल्थ पब्लिकेशन ने एक जो बताया उसके अनुसार 80% पित्ताशय की पथरी कोलेस्ट्रॉल के बढ़ने से या बनने से होती है और 20% पथरी कैल्शियम और लवण आदि के कारण से हो जाती है। अब ये जो पथरी हो जाती है इससे जो कुछ और रोग होते हैं वो भी हम ज़रा देख लें। जैसे कि हमने पहले बताया, देह पीली हो जाती है, आंखों में पीलापन आ जाता है, इसका मतलब है सीधा पीलिया भी कई बार हो जाता है। और कई बार पित्ताशय में संक्रमण हो जाते हैं, पित्तवाहिनी में संक्रमण हो जाते हैं, एक रक्त संक्रमण हो जाता है, पित्ताशय में कैंसर भी कई बार हो जाता है, क्योंकि जब समस्याएं बढ़ती हैं तो फिर बढ़ती चली जाती है, क्योंकि एक के साथ दूसरी और दूसरी के साथ तीसरी समस्याएं लगी पड़ी हैं। क्योंकि जब आपका पित्त यानी पाचक रस ठीक से काम नहीं करेगा, आपका पाचन तंत्र ठीक से काम नहीं करे, पाचक रस काम नहीं करेगा अर्थात पाचन तंत्र गड़बड़ हो जाएगा, तो सारे रोग पाचन तंत्र से ही लगे हैं। और हम जब ये कहते हैं कि भाई इस अंग को रोग है, किसी भी अंग को रोग है अर्थात आपका पूरा देह बाकी छूट नहीं जाएगा, क्योंकि यदि मेरी इस उंगली में यहाँ पर पीड़ा हो रही है, भले एक उंगली की इस पोर में यहाँ पर पीड़ा है, तो पूरी देह को प्रभावित करती है, ना कि मात्र एक उंगली को।
उस उंगली की पीड़ा में मेरा पूरा देह, पूरा मस्तिष्क, पूरा मन सब कुछ प्रभावित हो जाता है। और ये तो पेट का मूल अंग है, तो इसमें तो प्रभावित पूरा देह होता ही है। इसलिए हम ये नहीं कह सकते कि इसमें क्या क्या और रोग फैल जाते हैं। हाँ, पर रोग बहुत जटिल हो जाते हैं। और एक बात और होती है, मैंने कई बार ये बात कही है कि कमजोर को हर कोई परेशान करता है, कमजोर को हर कोई सताता है, और वहीं से व्यक्ति मनुष्य परेशान होता है। और पित्ताशय की पथरी जो होती है ये कई बार मतलब किसी भी जाति या लिंग को देख के नहीं होती है, ये बस अनियमित खान पान, अनियमित रहन सहन, अनियमित जो आप नियमों का जो उल्लंघन करते हैं उन सब का परिणाम होता है कि जो आपको ये समस्याएं आती हैं। अब इसको हम स्वस्थ रखने के उपाय भी देख लें कि स्वस्थ हम कैसे रख सकते हैं इसको। हमें अपने वजन को हमेशा नियंत्रित रखना चाहिए, क्योंकि यदि वजन नियंत्रित नहीं रहता है तो देह में बहुत सारे रोग लग जाते हैं, क्योंकि हर एक विकृति जो है वो रोगों का घर होती है। चाहे कोई भी एक विकृति देह में लग जाए, माना कि आलस लग गया तो रोग का घर है, मोटापा लग गया तो रोग का घर है, तो इसका मतलब वजन को नियंत्रित रखें, तेजी से वजन घटाने से बचें। कुछ लोग होता है कि हमें 10 दिन में इतना किलो वजन घटाना है, 2 दिन में इतना घटा लेना है। ऐसी स्थिति में कई बार आपकी देह पर बहुत ही विपरीत प्रभाव पड़ता है, जिससे आपके मनोमस्तिष्क पर उसका प्रभाव पड़ता है और इसके परिणाम स्वरूप आपके पाचक रस बनने में और उसके एकत्र होने की स्थिति में कई बार जो परिवर्तन आते हैं, हम उसको कहीं किसी भी स्थिति में देख या परीक्षण नहीं कर सकते हैं। बस ये हम सोच सकते हैं कि क्या हो जाता है। जैसे हम कई बार कहते हैं कि तनाव जब आता है ना, अब जैसे ये मेरा हाथ है, ये सीधा है, मैं इसको सीधा ऐसे रखूं तो इसको मैं घंटा 2 घंटा भी रख सकती हूँ, लेकिन इसको मैं तनाव दे दूं, इसको मैं खींच दूं तो ये बहुत जल्दी पीड़ा देने लग जाएगा। आप अपने हाथ को करके देख लीजिए, आपको तुरंत पीड़ा देने लग जाएगा, क्योंकि पीड़ा जो है तनाव में, खिंचाव में, दबाव में पीड़ा होती है। या किसी चीज को दबा दिया जाए, दबा के तो भी पीड़ा हो जाती है। जब हम वजन तेजी से घटाते हैं तो ऐसी स्थितियां कुछ हम अपनी देह में बना लेते हैं जिसके कारण से समस्याएं अधिक खड़ी हो जाती हैं। और कई बार हम जो आहार लेते हैं, जैसा कि हमने कई बार बताया, आहार के लिए तो मैं आपको सीधी सी बात बता दूं, आप मेरी प्लेलिस्ट है स्वास्थ्य नियम, वीडियो विवरण में आपको मिल जाएगी, और एक प्लेलिस्ट और है निरोगी जीवन। निरोगी जीवन आपको मेरी प्लेलिस्ट में जाकर देखनी होगी, वहां से आपको कुछ वीडियोस आपको मिलेंगे जिसमें आहार कैसा लेना है, आपको उसमें आप विशेष ध्यान दें। यदि आप वो करते हैं उससे आपको बहुत कुछ लाभ हो जाएगा, क्योंकि हम ऐसी स्थिति में बताते हैं कि आप अन्न यदि छोड़ देते हैं तो आपको बहुत जल्दी लाभ होगा। और अन्न छोड़ने का मतलब है कि आप अन्न छोड़ रहे हैं, आप भोजन करना नहीं छोड़ेंगे, आप भोजन नहीं छोड़ेंगे। और क्या खाना है, कैसे खाना है, वो हमने निरोगी जीवन जो प्लेलिस्ट है उसमें बता रखा है कि आपको सब्जियां कैसे बनानी है, आपको सूप कैसे बनाना है। वो बहुत से लोगों ने पूछा तो हमने उसको वहाँ बताया हुआ है, पर उसको हमने अलग प्लेलिस्ट में दे रखा है। अब आपको जो देखना है उसमें क्या क्या देखना है मैं आपको स्पष्ट बता दूँ। जो आप वीडियो देख रहे हैं इस वीडियो के विवरण में भी आपको वीडियोज मिल जाएंगे। जो वीडियो विवरण में जो वीडियो है स्वास्थ्य के नियम है, यदि आप प्राणायाम कर रहे हैं तो गलतियां कहाँ करें उनको जरा सुधार लें, उसके लिए प्राणायाम के प्रारंभिक चरण में प्लेलिस्ट है उसको देखें। उसके बाद सब कुशल है जो प्लेलिस्ट है उससे आपको प्राणायाम करना आरंभ करना है। अपने मन मस्तिष्क को कैसे रखना वो मैंने सब विस्तार से बताया हुआ है। उसके बाद सांस कैसे चलेगी सब हमने बताया हुआ है। तो यदि आप ये नाक में तेल डालने से लेकर स्वास्थ्य नियम में जो बताया है, पानी और सबका पालन करते हैं और साथ में प्राणायाम आरंभ करते हैं तो ये आपको बहुत जल्दी सहायता देगा आपकी गाल स्टोन को, आपके पित्ताशय की पथरी को ठीक करने में, क्योंकि ये सब बहुत आवश्यक होता है। तो ये आपको समझना होगा, जानना होगा। अब हम बात पे आते हैं दूसरी के। अब हमें भोजन में क्या लेना, क्या हमें इसमें जो घरेलू उपाय हम कर सकते हैं। पर ध्यान रहे मित्रों, घरेलू उपाय सहायक होते हैं, पूरक होते हैं, ये मात्र उतनी जल्दी काम नहीं करेंगे। यदि आप प्राणायाम और नियम पालन नहीं करते, आप सोचें कि हम मात्र घरेलू उपाय से अपने आप को ठीक कर लें, तो आपको ठीक होने में करीब करीब दुगना से 3 गुना समय लग जाएगा। और प्राणायाम नियम पालन करते हैं तो जितने साल का रोग है उतने महीने में आप अपने आप को ठीक कर सकते हैं। मित्रों, इसके लिए हम जो सबसे पहले जो प्रयोग बताते हैं, हल्दी बताते हैं। पर हाँ, यदि आप पानी कम पीते, नियम पालन नहीं कर रहे हैं, तो हल्दी आपको गर्म पड़ सकती है, आप हल्दी का सेवन नहीं कर पाएंगे क्योंकि इससे आपका पित्त और बढ़ जाएगा। तो क्योंकि हल्दी थोड़ी सी गर्म होती है, इसलिए हम आपको पहले कह रहे हैं नियम पालन पहले आवश्यक है, उसके बाद ये प्रयोग आप करेंगे तो आपको अधिक लाभ होगा। अब हल्दी जो है वो पित्त की पथरी को गलाने में काफ़ी सहायता, विघटित करने में अर्थात तोड़ने में उसको काफ़ी सहायता देती है। ऐसा माना जाता है कि 1 चम्मच हल्दी अर्थात 3 से 4 ग्राम हल्दी लेने से करीब करीब 80% पथरी समाप्त हो जाती है, खत्म हो जाती है। उसके अलावा सेब का सिरका और सेब, मित्रों सेब जो है वो बहुत गुणकारी फल होता है। हम इससे पित्त की पथरी में को गलाने में बहुत अधिक सहायता मिलती है। अब आपको करना क्या है, 1 कप सेब का रस लें, करीब एक ग्लास, एक कप नहीं, एक ग्लास सेब का रस लें और उसमें आप 2 चम्मच सेब का सिरका मिला दें। और ये आप सुबह शाम खाली पेट या दिन में 3 बार भी ले सकते हैं। खाली पेट आपको लेना है और भोजन से करीब 1 घंटा पहले आपको लेना है और इसके बाद आपको कुछ सेवन नहीं करना है। सुबह उठते लेंगे तो भी अच्छा। हाँ, रस आप तैयार बाजार का नहीं लेंगे, आप जो सेब का रस है वो घर में ताज़ा निकालेंगे, ताज़ा बनाएंगे, उसको आप इस्तेमाल करेंगे। क्योंकि कुछ लोग पूछते हैं हम टेट्रा पैक ले लें चलेगा? नहीं चलेगा। सिरका आप ले सकते हैं, बाहर का ही मिलेगा आपको, पर हाँ आप ये नहीं ले सकते। रस आपको ताज़ा ही निकालना और जितनी बार आप रस पियेंगे उतनी बार ताज़ा निकालना है। ऐसा नहीं कि सुबह बना दें 3 टाइम चल जाएगा, वो हानि करता है। तो अब हम आगे बढ़ते हैं। आगे जो करना है, विटामिन सी जो है वो भी कोलेस्ट्रॉल, ये जो कोलेस्ट्रॉल और पित्त के अम्ल जो होता है उसको परिवर्तित करने में काफ़ी और विघटित करने में, मतलब इसको तोड़ने में काफ़ी सहायता देता है। तो विटामिन सी का प्रयोग अच्छा करें। इसमें आप आंवले के रस का सेवन कर सकते हैं, एलोवेरा आंवले का जूस आप सुबह शाम पी सकते हैं। सुबह आप खाली पेट ले लें, उठते ही खाली पेट ले लेंगे तो अच्छा है। और उसके बाद शाम को आप भोजन से करीब 1 घंटा पहले ले लें, अर्थात शाम को करीब 5 बजे। भोजन हम 6 बजे बताते हैं, आपको 6 बजे के बाद भोजन नहीं करना, अन्न तो बिल्कुल नहीं खाना है। हाँ, यदि रात को भूख आदि लगती है तो आप ये सूप पी सकते हैं, पर गाढ़ा हैवी डाइट आप कुछ ना लें। तो आप उस समय ये उससे पहले आंवला एलोवेरा का जूस आप ले लें, इससे आपको काफ़ी लाभ मिलेगा। और हो तो दिन में आप नींबू भी पी सकते हैं, यदि आपको अधिक वैसे समस्या ना होती हो, जोड़ों के दर्द आदि की समस्या ना हो, तो आप नींबू भी ले सकते हैं, वो आपको लाभ करेगा। उसके अलावा नाशपाती का रस भी आप ले सकते हैं। मित्रों, ये जो पित्ताशय की थैली है उसका आकार ही नाशपाती जैसा है। मित्रों, जिस अंग का आकार जैसा है इसका मतलब वो सीधा निर्देश ये करता है कि वो उस अंग के लिए वो पदार्थ बहुत ही लाभकारी है, उपयोगी है। तो यदि आप नाशपाती के रस का सेवन करते हैं ये बहुत अच्छा है। और ये आप एक ग्लास, करीब आधा ग्लास नाशपाती का रस ले लें, उसमें गुनगुना पानी डालें। हाँ, गुनगुना पानी डालेंगे तो ये सम करीब हो जाएगा। और उसके बाद ध्यान रहे पानी गर्म नहीं होना चाहिए, पानी गुनगुना होना चाहिए, क्योंकि इसमें आपको आवश्यकता अनुसार या करीब 2 चम्मच मधु यानी शहद भी मिलाना है। और जो जैन हैं, जो शहद नहीं लेते हैं, वो पानी थोड़ा गर्म भी कर सकते हैं, थोड़ा गुनगुने से थोड़ा अच्छा ले सकते हैं। पर यदि आप शहद में ले रहे हैं, शहद ले रहे हैं, तो पानी आप कदापि गर्म ना करें, ये मात्र ठंडक मरा हुआ होना चाहिए, गर्म कदापि नहीं। गर्म में शहद विष का काम करता है। गर्म किसी भी चीज़ में, दूध हो चाहे कुछ भी हो, शहद नहीं लेना चाहिए, वो विष का काम कर जाता है कई बार, तो हानिकारक हो जाता है। तो आपको नाशपाती के रस में पानी मिलाकर आपको ये शहद मिलाकर आपको लेना, ये काफ़ी अच्छा काम करता है। ये भी आप सुबह शाम 2 टाइम कम से कम ले सकते हैं, 3 टाइम भी ले सकते हैं, जैसी आपकी आवश्यकता है। क्योंकि कई बार हम स्पष्ट ये नहीं बताते कि आप 3 बार लीजिए, कितनी बार लीजिए, क्योंकि आपकी जैसी आवश्यकता होती है उस अनुसार आपको ये सारे प्रयोग करने होते हैं। एक चुकंदर, एक खीरा, 4 गाजर, अर्थात करीब मानो आप ये कह सकते हैं कि 100 ग्राम जितना चुकंदर, एक ककड़ी या खीरा मतलब 150 ग्राम जितनी ककड़ी होती है, और 4 गाजर अर्थात करीब आधा किलो से कम, यानी कि 300-400 ग्राम जितनी आप गाजर ले सकते हैं। इनका जूस बना लें, ये करीब एक ग्लास बन जाएगा। इनका जूस भी आपके पित्ताशय की पथरी को गलाने में काफ़ी अच्छी सहायता देगा और ये काफ़ी अच्छा सहायक सिद्ध होता है मित्रों। उसके अलावा आप पुदीना का जो है चाय बनाकर पी सकते हैं। पुदीना की चाय में आप चीनी आदि ना डालें, ये मात्र पुदीना आप पत्तियां ले लें और उसको पानी में उबाल लें। काढ़ा जैसा आपको बनाना है, माना कि आपने एक ग्लास पानी लिया है वो आधा रह जाए तो आप उसको पी सकते हैं। और एक ग्लास पानी में इसका काढ़ा बनाना है, इसको आप सुबह शाम भोजन के बाद भी ले सकते हैं, भोजन के 1.5 घंटे बाद आप लें तो ये अच्छा काम करेगा। और इसमें आप यदि इसको सादा लें तो आप अच्छा तो भी अच्छा है, क्योंकि यदि आप कई बार किसी किसी को इसका स्वाद अच्छा नहीं लगता है तो इसको थोड़ा ठंडा हो जाने दें, एकदम ठंडा नहीं करना। कहा ना, जब खाड़े ये चीज़ें जब आपको इस्तेमाल करनी है तब इनको ताज़ा बनाया जाता है, तो बना लें। सादा ठंडा हो गया, उसमें आप 2 चम्मच शहद डालकर भी पी सकते हैं, क्योंकि ये अच्छा काम करता है। लेकिन क्योंकि सबको पुदीना का स्वाद या थोड़ा वैसे पीने में थोड़ी उलझन होती है, घबराहट होती है, तो ये काम नहीं कर पाता, मतलब ये उनको पीने में मज़ा नहीं आता। और कई बार हम जो इलाज बताते हैं, हम ये सोचते हैं कि आपको जो इलाज यदि अच्छे लगे, स्वादिष्ट लगे तो आप अच्छे से कर पाएंगे। हाँ, पर हर हर इलाज स्वादिष्ट नहीं हो पाता है तो उसमें समस्या हो जाती है। अब हम आपको कुछ accupressure के पॉइंट भी बता दें जो क्या करने हैं आपको। मित्रों, accupressure जो है उसके लिए आपको जो करना है, मैं आपको एक भाग बता देती हूँ। ये हमारा लीवर का पार्ट है और लीवर के नीचे ही थोड़ा सा जो नीचे जाएगा वो है यहाँ पे करीब ये जो लाल रंग लगाया है ये गॉल ब्लेडर आपका बन जाता है। तो गॉल ब्लेडर को आपको जब पॉइंट देना है तो आपको कैसे देना है, यहाँ पे आप इसको ऐसे ऐसे दबाएंगे, इस तरीके से। यदि आपको स्टोन है तो यहाँ इसको पीड़ा होगी, ये देखिए आप इसको ऐसे दबाएंगे, ये आपको काम करेगा। अब आपको जो करना है, इसमें आप मटर का दाना भी लगा सकते हैं। मटर का दाना लगाने के लिए आपको मैं एक पेपर टेप ले रही हूँ। ये पेपर टेप है, इसको मैंने काट लिया है। काटने के बाद इसमें हम एक दाना लेते हैं मटर का। ये हमने मटर का दाना ले लिया है और इसको हमने जहां हमने निशान लगाया है ना लाल, उसी के ऊपर इसको रख देना है। ये देखिए, रख के आपने दबा दिया, ये एक लगा लिया है। ये आप दिन में इस दाने को आप 24 घंटे भी लगा के रख सकते हैं। शौचादि जाना है तो आप इसको निकालना पड़ेगा। आप इसको लगाएंगे, इसको मोस्टली बाएं हाथ में लगाएं, दाएं में ना लगाएं। आप 8-8 घंटे लगाइए, 24 घंटे मत लगाइए, क्योंकि यदि मैं आपको दूसरे हाथ में बताने जाऊंगी, आपने यदि नहीं समझा तो कहीं गड़बड़ कर लेंगे, इससे अच्छा उसको छोड़ दीजिए। आप बाएं हाथ में लगाइए, लेफ्ट हैंड, बायां हाथ मतलब लेफ्ट हैंड, लेफ्ट हैंड में आपको लगाना है, रोज इसी में लगाना है, 8-8 घंटे लगा के रखिए। और जब आप इसको लगाते हैं उसके बाद हर घंटे आप इसको थोड़ा ऐसे 2-5 मिनट 2-5 मिनट ऐसे दबाते रहिए। इससे आपको बहुत जल्दी राहत मिलेगी, आराम मिलेगा। आप इसमें प्रश्न नहीं उठता कि इस हाथ में लगाएंगे तो चलेगा, कहाँ पॉइंट है, नहीं, कोई प्रश्न ना करें क्योंकि प्रश्नों का कोई मतलब नहीं बनता। तो अब आप इसको ऐसे दबाएं और यदि आप इसको हटा देते हैं, क्योंकि हाँ, और दूसरी बात हमने कई जगह बताए हैं कि पॉइंट्स आपको कैसे दबाने, मैं इसको अभी निकाल रही हूँ क्योंकि मुझे और भी चीज़ें आपको बतानी है। तो जब आप ये लगाएंगे उसके बाद, उसके अलावा आप एक काम और कर सकते हैं, आप पूरे हाथों को ऐसे ऐसे करके जो मैंने बताई है, कई बार मैं ये चीज़ें बताती हूँ, या आप रगड़ लें, ये आपको काफ़ी अच्छा काम करेंगे मित्रों। इसको आप पूरा करें। यदि आप ये करते हैं, आपके सारे अंग, आप थकान उतारने के लिए मैंने जो वीडियो दिया है मेरी सामान्य रोग प्लेलिस्ट में आपको मिल जाएगा, उसमें मैंने सारी चीज़ें बताई हैं। अब आता है नंबर की बारी। मित्रों, जो वीडियो विवरण में जो वीडियोस हैं, जो मैंने आपको पहले देखने को बताई हैं कि आपको रोग है तो वीडियो विवरण के वीडियोस देखिए। आप उस वीडियो विवरण के वीडियोस से हर रोग को ठीक कर सकते हैं, बाल झड़ने से लेकर कैंसर से लेकर कैसा भी रोग हो सबको ठीक कर सकते हैं। और उन्हीं वीडियो विवरण के वीडियोज़ में मेरा नंबर है, वहाँ से पहले वीडियोज़ देखिए, नियम पालन करिए, प्राणायाम करिए, क्योंकि हर रोग नियम पालन प्राणायाम से ठीक हो सकता है। तो वहाँ से नंबर लेकर आप मुझे कॉल कर सकते हैं, लेकिन उन वीडियोस को देखे बिना, उनका पालन किए बिना कॉल करेंगे तो मुझे पुनः वही निर्देश देना होगा कि उन वीडियोस को देखिए। तो बड़ा आसान है, बड़ा सरल है। हाँ, आप इस पॉइंट को लाल कलर लगा सकते हैं, ये एक्टिव करेगा इसको, ये मैंने इसलिए लाल लगाया है, तो आप इसको देख सकते हैं। अब धन्यवाद, वंदे मातरम।